इस वक्त की बड़ी खबर आपको बताते शले कि ऐसा कही कि अप शिंदे गुट और बीजेपी पार्टी एक दूसरे के आमने सामने होने वाली है यहाँ पर एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ेगी तो आप लोग कहेंगे कि फेक न्यूस है लेकिन इस खबर में पूरी तरीके से सो प्रतीशत सचाई है तो आपको बता दूँ यहाँ पर एक रास्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी की महारास्ट्र एकाई के अध्यक्ष जेंद पार्टी ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने का दोज़र चौबिस में विधान सबचना भार्तिय जनता उख्यमंत देकना शिंदे की शिफसेना या तो खतम हो जाएगी उनका स्तित्वा खतम हो जाएगा या फिर वो यहाँ पर बीजेपी के खिलाफ लड़ते नजर आएंगे क्योंकि सत्ता हर किसी को चाहिए और जनता के लिए काम हर किसी को करना है वो करना है या नहीं करना व मुझे नहीं लगता है कि जब मुकावला बीजेपी एवं एमवे की बीच होगा तो शिंदे गुट बरकरार रहेगा उदफठाकरी के अगवाई वाले शिफसेना धड़े राकमपा और कॉंग्रेस के एमवे सरकार पिछले साथ शिंदे के अविबाजे शिफसेना से अलग हो जाने के बाद गिर गई थी उसके बाद शिंदे ने मुख्यमंतरी बनने के लिए बीजेपी से हाथ मिला लिया हाल में चुनाव आयोग ने उनके गुट को असली शिफसेना की मानने ता दी और उसे चुनाव निशान ती धनुश आवंटे तो भी किया अब देखा जाए यहाँ पर तो रास्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी जंद पार्टिल ने आरोप लगाया कि बीजेपी स्ताने राजनेतिक संगटानों का स्तित्व नहीं चाहती है और उनके वकास के विरुद है न्सिपी नेता आगे कहते हैं कि बीजेपी ने छोटे दलो संयोगिये या प्रतिद्वंदियों को नश्ट करने के लिए काम किया है बीजेपी का एक मातर एजन्डा छोटे दलो को अस्तिर करना है ताकि वह उनकी वोट हासे हिस्सेदारी को हत्या सके उन्होंने कहा है कि यदि शिंदेगुट तब तक बना रहता है तो बीजेपी आखिर में उसे 48 स का फैसला अगर उद्धव के पक्ष में आता है तो यहां पर शिंदे का धर कई ना कई पूरी तरीके से बीजेपी के खिलाब चुनाव लड़ता नजर आएगा क्योंकि शिंदे को मुख्य मंतरी बने रहना है अब इस पर अपनी राय जरूर दीजेगा कि क्या एंसीपी न मेता का दावा जो है वो सही है और बाग इसी खबरों के लिए देखते रहे है नेक्स नाइन न्यूज